Hello friend, welcome to my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं parwal ki mithai, जो खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है और बनाना बहुत ही आसान है। चलिए शुरू करती हूँ इस रेसिपी को बनाना। यहाँ पर मैं परवल को ऐसे कट कर लिया है। एक आपको दिखा देती हूँ कि मैं कैसे कट कर ली हूँ। पहले दोनों साइड कट कर लेती हूँ, फिर इसे मैं छील लूँगी। अब मैं इस टाइप से कट करूँगी और परवल का अंदर जो बीज होता है उसे मैं निकाल लूँगी, लेकिन ध्यान से कीजिएगा इस स्टेप को, क्योंकि इस स्टेप पे अगर आप हड़बड़ी करें तो परवल टूट जाएगा। अब मैं बनाना बताती हूँ आपको कैसे बनाऊँगी मैं। गैस पे एक बर्तन रख दी हूँ मैं और मैं एक ग्लास पानी डाली। अब मैं बेकिंग सोडा डालूँगी एक चम्मच। बेकिंग सोडा इसलिए डाली हूँ ताकि परवल का कलर ग्रीन ही रहे। अब परवल डाल दूँगी और इसे तीन से चार मिनट तक रख दूँगी ताकि बॉयल हो जाए। तीन से चार मिनट के बाद मैं निकालती हूँ। देखिए कलर कितना सुंदर लग रहा है और हल्का सा बॉयल हो भी गया है। अब मैं एक एक करके परवल को निकाल लूँगी। अब मैं एक कप चीनी डालूँगी और हमें एक तार का चाशनी बनाना है। देखिए एक तार का चाशनी बन चुका है। अब मैं एक एक करके परवल डाल दूँगी और इसे एक से दो मिनट तक रख दूँगी ताकि चाशनी अच्छी तरह से परवल को सोख कर ले। अब मैं एक एक करके निकाल लेती हूँ। जब परवल अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तब मैं स्टफिंग डालूँगी। यहाँ पर मैं स्टफिंग के लिए मावा ली हूँ, ये होममेड मावा है। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी बादाम। आप अपने मनपसंद के हिसाब से ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। अब मैं डालूँगी थोड़ी सी बड़े इलायची के दाने। बड़े इलायची के दाने से डालने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब इसे मैं मिक्स कर दूँगी। आप चाहे तो स्टिच पे चीनी का भी, पिसा हुआ चीनी का यूज़ कर सकते हैं। अब मैं एक स्टफिंग डालकर आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर मैं एक परवल लूँगी। अब मैं दो चम्मच स्टफिंग डालूँगी। अब मैं हल्का सा प्रेस करूँगी। अब मैं ऊपर से डालूँगी नारियल का बुरादा ताकि खाने में और ज़्यादा टेस्टी लगे।
और डालूँगी थोड़ी सी टूटी फूटी, ताकि देखने में भी अच्छा लगे और खाने में बहुत टेस्टी लगे। अब इसे मैं सर्व कर ली हूँ। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। आप भी घर पे ट्राई कीजिएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.